भाई और बहनों, सही विकास वही होता है जिसका लाब सब तक पहुँचे, जो विकास संतुलित हो, जो सब के लिए हितकारी हो, और ये बात वही समझ सकता है, जो संबेदन सील हो, जिसे गरीबों की चिंता हो, लंबे समय से, गोरकपुर सहीत, ये बहुत बड़ा शेत्र, सिर्फ एक मेडिकल कॉलेज के बरों से चल रहा ह। यहां के गरीब और मद्यम बरगिये परिवार को, इलाज के लिए बनारस या लखनव जाना पड़ता है। पांच साल पहले तक दिमागी बुखार की इस ठेत्र में क्या स्थिती थी, ये मुझसे ज़्यादा आप लोग जानते हैं। यहां मेडिकल कॉलेज में भी जो रिसर्ट सेंटर चलता था, उसकी अपनी बिल्लिंग तक नहीं थी। बाई और बहनों, आपने जब हमें सेवा का आउसर दिया, तो यहां एम्स में भी आपने देखा इतना बड़ा एम्स बन गया, इतना ही नहीं, रिसर्ट सेंटर की अपनी बिल्लिंग भी तयार है। जब मैं एम्स का सिलान्याज करने आया था, तब भी मैंने कहा था, कि हम दिमागी बुखार से इस खेत्र को राहत दिलाने के लिए पूरी महनत करेंगे। हमने दिमागी बुखार फ़लाने की वज़ग को दूर करने के पर भी काम किया और इसके उपचार भी आज वो महनत जमीन पर दिख रही है। आज गोरकपूर और बस्ती डिविजन के साथ जीलों में दिमागी बुखार के मामले लगबग 90 प्रतिशत तक कम हो चुके हैं। जो बच्चे बिमार होते भी हैं, उनमें से जादा से जादा का जीवन बचा पाने में हमें सफलता मिल रही है। योगी सरकार ने इस खेत्र में जो काम किया है, उसकी चर्चा अब अंतर राष्ट्य स्तर पर भी हो रही है। एम्स और आईसी एमार रीसर्च सेंटर बनने से अब इनसे फ्लाइटी से मुक्ति के अभ्यान को और मजबूती मिलेगी। इसे दूसरी संकार असंकरामक बिमारिया महामारियों के बीच उसके बचाओं में भी यूपी को बहुत मदद मिलेगी।